एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा and the Zoya Factor kid debacle के बाद Sonam Kapoor is all set to work in another female-centric film Reports के मताबिक ये फिल्म होगी Korean film Blind का remake जिसमें Sonam एक ऐसी police officer का role play करेंगी जिसकी आखें एक कल्पृत को चेस करने में चली जाती है and despite being blind, Sonam Kapoor उस कल्पृत को पकड़ती है कहा जा रहा है कि Sonam Kapoor काफी वक्त से एक अच्छी script का इंतजार कर रही थी अपनी दो flops के बाद वो जलबाजी में कोई film sign नहीं करना चाहती थी और अब finally उनकी perfect script की तलाश blind के साथ पूरी हुई है इस film के male lead को लेकर अब तक ज्यादा जानकारी सामने नहीं आई थी लेकिन कहा जा रहा है इस female centric film के लिए अक्टर विक्रांत मैसी का नाम final है वैसे इस film में role अगर विक्रांत को मिल जाता है तो ये film दिपिका पड़कोन स्टारर छपाक के बाद दूसरी female centric film होगी जिसमें विक्रांत नजर आएंगे वैसे हाल ही में विक्रांत मैसी ने एक romantic film भी साइन की है जिसमें वो तापसी पन्नू के साथ नजर आएंगे Bureau Report, Zoom, Mumbai